Hello everyone, Tikles academy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में parabola by rectangular method ये टॉपिक को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसका थर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन क्या रहेगा उसके लिए? क्वेश्चन रहेगा, A cricket ball thrown up in the air reaches a maximum height of 10 meter and fall on the ground at a distance of 20 meter from the point of throwing. Draw the path followed by the ball and name the curve. Assume the point of throw to be on the ground level. तो देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, इसका सॉल्यूशन हमें ड्रॉ करना है और सॉल्यूशन ड्रॉ करने का टेक्निक बिल्कुल वैसा ही रहेगा जैसा हमने इसके पहले के प्रॉब्लम्स में यूज किए थे। सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्वेश्चन में क्या दिया है वो चेक करेंगे, कौन से मेथड से ये पैराबोला ड्रॉ करना है वो देखेंगे, then after इसका सॉल्यूशन बनाएंगे। क्वेश्चन हमने आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से भी आप देख सकते हैं। तो क्वेश्चन अगर आप प्रॉपरली पढ़ेंगे, क्वेश्चन में लिखा है a cricket ball thrown up in the air. एक क्रिकेट बॉल है जो एयर में थ्रो किया गया है। क्वेश्चन में आगे लिखा है reaches a maximum height of 10 metre. ठीक है, तो ये देखिए, ये हमने सबसे पहले ग्राउंड लेवल यहां बना दिए और ग्राउंड लेवल से बॉल को थ्रो किया गया है। ठीक है, ये हमने क्रिकेट बॉल ले लिए और ये बॉल को एयर में थ्रो किया है। तो जाहिर सी बात है बॉल को जब आप एयर में थ्रो करेंगे तो बॉल का जो पाथ है वो कुछ ऐसा होगा। देखो बॉल ऐसा जाएगा और ऐसा नीचे फॉल हो जाएगा। ठीक है, यहां पे फिर आ जाएगा। तो क्वेश्चन में लिखा है it reaches a maximum height of 10 metre. Ball जो है वो कितने हाइट तक ऊपर गया है, तो बॉल 10 मीटर के हाइट तक ऊपर गया है। ठीक है, और यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस क्या है, तो क्वेश्चन में लिखा है and fall on the ground at a distance of 20 metre from the point of throwing. देखो 20 मीटर, तो बॉल को जहां से थ्रो किया है वो पॉइंट से लेके फॉल होने के बाद ये देखिए यहां से लेके इतना डिस्टेंस, ये कितना डिस्टेंस ट्रेवल हुआ है, ये बॉल 20 मीटर का हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ट्रेवल हुआ है, ऐसा क्वेश्चन में क्लियर कट दिया है। और क्वेश्चन में आगे लिखा है draw the path followed by the ball. देखो ये बॉल की पाथ को फॉलो करते हुए हमें यहाँ पे एक कर्व ड्रॉ करना है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे कौन सा कर्व बनेगा, तो यहां से पैराबोला ये कर्व बनेगा। तो ये पैराबोला ड्रॉ करने के लिए कौन से मेथड का यूज करना है, ऐसा क्वेश्चन में कुछ भी लिखा हुआ नहीं है। पैराबोला ड्रॉ करने के लिए टोटल 3 मेथड्स होते हैं। पहला है parabola by rectangular method, it means by oblong method. Second है parabola by tangent method और थर्ड है parabola by directrix and focus method. तो ये तीन में से कोई भी मेथड का नाम क्वेश्चन में नहीं दिया है। तो हम यहाँ पे पैराबोला फिलहाल ड्रॉ करेंगे, तो हम यहाँ पे रेक्टेंगुलर मेथड का यूज करेंगे यानी ऑब्लॉन्ग मेथड का यूज करेंगे। कैसे समझ में आएगा रेक्टेंगुलर मेथड या टेंजेंट मेथड या डायरेक्ट्रिक्स एंड फोकस? देखो डायरेक्ट्रिक्स एंड फोकस मेथड से अगर ड्रॉ करना है तो क्वेश्चन में डायरेक्ट्रिक्स फोकस ऐसे वर्ड्स दिए होते हैं या तो इसेंट्रिसिटी ये वर्ड दिया होता है, उससे आप समझ जाएंगे कि आपको डायरेक्ट्रिक्स फोकस मेथड से सॉल्व करना है। और टेंजेंट मेथड और रेक्टेंगुलर मेथड में कैसे पता करना, तो अगर हाइट कम है, अगर पैराबोला की हाइट कम है तो आप टेंजेंट मेथड का यूज कर सकते हैं और अगर हाइट ज्यादा है तो आप रेक्टेंगुलर मेथड का यूज कर सकते हैं। फिलहाल यहां पे हाइट जो है वो कम है, देखो बेस जो है वो काफी बड़ा है, 20 मीटर का बेस है, लेकिन हाइट कम है, तो हम यहाँ पे टेंजेंट मेथड से आसानी से बना सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पे रेक्टेंगुलर मेथड की बात कर रहे थे, तो चलो हम ये प्रॉब्लम यहाँ बनाएंगे, सॉल्यूशन हम बनाएंगे बाय रेक्टेंगुलर मेथड। आगे चल के जब हम टेंजेंट मेथड के प्रॉब्लम्स लेंगे उसमें हम यही प्रॉब्लम को टेंजेंट मेथड से कैसे ड्रॉ करना वो भी बताएंगे, लेकिन फिलहाल हम ये प्रॉब्लम आपको बना के बताएंगे by rectangular method, it means by oblong method. तो चलो फाइनली अब ड्रॉ करना शुरू करते हैं। लेकिन ड्रॉ करते समय यहां पे देखो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, देखो ये मीटर में दिया है, जो भी डिस्टेंस दिया है वो मीटर में दिया है, जबकि आप जो बुक में ड्रॉ करते हैं, ड्राइंग बुक में ड्रॉ करते समय आप सेंटीमीटर में या मिलीमीटर में ड्रॉ करते हैं, आप मीटर में ड्रॉ नहीं करते हैं। तो ऐसे में हमें क्या करना पड़ेगा, ऐसे में हमें यहां पे स्केल लेना पड़ेगा और मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। स्केल लेके आपको जो भी डायमेंशन है वो सेंटीमीटर में लिखना पड़ेगा, ठीक है। आपको स्केल लेना है, ये बात ध्यान में रखो। जब कभी भी प्रॉब्लम मीटर या किलोमीटर में दिया है तो आपको स्केल लेना कंपलसरी है और आपको स्केल जो है वो मेंशन करना पड़ेगा। तो यहां पे क्या स्केल लेंगे, स्केल क्या लेना, ये पूरा चॉइस आपका है। चलो हम यहां पे आपको स्केल बता देते हैं कि हम यहां पे स्केल लेंगे, that is 1 centimetre equals to हम यहां पे 2 मीटर लेंगे, ठीक है। 1 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 2 मीटर, ये हमने स्केल लिया है। ये स्केल यही लेना चाहिए, ये कंपलसरी नहीं है। आप चाहे तो 1 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 1 मीटर भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर 1 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 1 मीटर लिया तो देखो क्या होगा, 1 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 1 मीटर अगर लिया तो बेस दिया है 20 मीटर, तो वो सेंटीमीटर में हो जाएगा 20 सेंटीमीटर, और हाइट दिया है 10 मीटर, तो वो सेंटीमीटर में हो जाएगा 10 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये स्केल के अकॉर्डिंग 20 सेंटीमीटर का बेस हो जाएगा और 10 सेंटीमीटर का हाइट हो जाएगा, ठीक है। ये है बेस और ये रहेगा that is height, अगर आप ये स्केल लेंगे तो, ठीक है। लेकिन अगर आप ये स्केल लेंगे तो देखो क्या होगा, अगर आपने 1 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 2 मीटर अगर आपने ऐसा स्केल लिए तो बेस जो है वो 20 मीटर है, तो 20 को 2 से डिवाइड करो तो वो बचेगा 10 सेंटीमीटर, तो बेस हो जाएगा 10 सेंटीमीटर का, ठीक है। और हाइट है यहां पे 10 मीटर, तो 10 को 2 से डिवाइड करो तो वो हो जाएगा 5 सेंटीमीटर का ये हाइट हो जाएगा, ठीक है। अब आपको कौन सा स्केल लेके ड्रॉ करना है ये पूरा चॉइस आपका है, ठीक है। वैसे अगर आप ये स्केल लेके अगर आप ड्रॉ करोगे तो काफी बड़ा पैराबोला बनेगा, और ये स्केल लेके ड्रॉ करोगे तो थोड़ा सा छोटा, it means medium size का पैराबोला बनेगा। एग्जाम में आप ड्रॉ करते समय आप ये स्केल लेके बना सकते हैं, लेकिन अगर आपको ड्राइंग बुक में ड्रॉ करना है, ड्राइंग बुक का साइज जो है वो छोटा होता है, स्केच बुक का साइज छोटा होता है, तो ऐसे में आपको ये स्केल लेके ड्रॉ करना चाहिए। लेकिन एग्जाम में आप जब ड्रॉ करते हैं तो शीट में ड्रॉ करते हैं, शीट का साइज काफी बड़ा होता है, ऐसे में आपको ये स्केल भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो फिलहाल हम यहाँ पे बोर्ड में बनाएंगे और ये स्केल लेके हम यहाँ पे बोर्ड में ड्रॉ करने वाले हैं। तो चलो फाइनली अब ड्रॉ करना शुरू करते हैं। तो ये देखिए हमने सबसे पहले बेस लाइन बना दिए हैं। ये बेस लाइन का हम यहाँ पे नाम दे देंगे that is AB। आप नेमिंग कुछ भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और अब हमें यहाँ पे हाइट शो करना है, तो हाइट आपको सेंट्रली शो करना होता है। तो सेंट्रली शो करने के लिए आपको क्या करना है, ये पूरे लाइन का आपको सेंटर ले लेना है। ये पूरा बेस जो है वो 10 सेंटीमीटर का है, तो इसका जो सेंटर रहेगा वो 5 सेंटीमीटर पर रहेगा, तो ये हमने मार्क किए। और फिर हम वहां पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे और परपेंडिकुलर ड्रॉ करने के लिए प्रोटेक्टर का यूज करेंगे। तो प्रोटेक्टर से हम 90 लेंगे और यहाँ पे हाइट शो करेंगे। हाइट कितना है, 5 सेंटीमीटर का। तो ये देखिए हमने हाइट शो किया है, हाइट जो कि 5 सेंटीमीटर का था ये हमने शो किया है और ऊपर हमने पॉइंट दे दिए हैं C। और अब हम यहाँ पे एक रेक्टेंगल क्रिएट करेंगे, क्योंकि हम इसको रेक्टेंगुलर मेथड से ड्रॉ कर रहे हैं, ऐसे में रेक्टेंगल क्रिएट करना जरूरी है। तो रेक्टेंगल क्रिएट करने के लिए आपको रूलर स्केल या तो मिनी ड्राफ्टर का यूज करना है। तो रूलर स्केल का अगर आप यूज करेंगे तो आपको क्या करना है, ये जो बेस है बेस को एग्जैक्टली पैरेलल आपको ये C से एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है और हाइट को एग्जैक्टली पैरेलल B से वर्टिकल लाइन और A से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करो तो यहां पे एक रेक्टेंगल बन जाएगा। फिलहाल इतना बड़ा रोलर स्केल या मिनी ड्राफ्टर हमारे पास नहीं है, हम एक सिंगल स्केल से ये ड्रॉ करने का प्रयास करेंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे रेक्टेंगल बना दिए हैं, ठीक है। यहाँ पे ये पॉइंट को हम कहेंगे पॉइंट डी, यहाँ पे ये जो पॉइंट है इसको हम ओ कहेंगे। और अब हम इसके अंदर कंस्ट्रक्शन करेंगे पैराबोला ड्रॉ करने के लिए। तो कंस्ट्रक्शन आपको क्या करना है वो समझ लो। आपको दोनों बॉक्स में कंस्ट्रक्शन करने की जरूरत नहीं है, आपने अगर एक साइड में कंस्ट्रक्शन किए तो भी चलेगा, उसका यूज करके आप आसानी से दूसरे साइड में आसानी से आप पॉइंट्स निकाल सकते हैं। तो कंस्ट्रक्शन में क्या करना है, देखो बेस क्या है, बेस है 10 सेंटीमीटर का, ठीक है। तो इसका हाफ डिस्टेंस क्या है, तो हाफ डिस्टेंस है 5 सेंटीमीटर, AO का डिस्टेंस है 5 सेंटीमीटर और ये हाइट कितना है, तो हाइट है 5 सेंटीमीटर। आपको क्या करना है, AO और AD को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। जितने पार्ट में AO को डिवाइड करेंगे उतने ही पार्ट में AD को डिवाइड करना है। अब ये कितने पार्ट में डिवाइड करना है ये पूरा चॉइस आपका है, लेकिन ये दोनों को सेम पार्ट में डिवाइड करना जरूरी है, ठीक है। तो AO अगर 5 सेंटीमीटर है तो हम इसको आसानी से 5 पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं और AD को भी हमें फिर 5 पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा। तो चलो डिवाइड करेंगे। तो ये हमने डिवाइड कर लिया है और अब हम यहां पे नंबरिंग देंगे, ये 1, ये 2, ये 3, ये 4 और वो 5। इसी तरह से फिर यहां पे, ठीक है, आप नंबरिंग देंगे तो ये 1 फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट, ये 3 और ये 4 और वो 5। इस तरह से ये हमने AO और AD को 5 5 पार्ट में डिवाइड कर लिए। और अब इसके बाद का कंस्ट्रक्शन क्या है, देखो काफी सिंपल है। अब आपको स्केल का यूज करना है और ये जो C है, C से 1 ज्वाइन करना है, C से 2, C से 3, C से 4 ज्वाइन करना है और ये आपको फेंट करना है। तो चलो हम ये ड्रॉ करेंगे। तो ये देखिए जैसा हमने कहा था ये C1, C2, C3, C4 ये हमने ड्रॉ कर लिए। और अब क्या करना है, ये जो बेस में 1 2 3 4 है यहां से आपको वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करना है और ये वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करने के लिए आपको ये हाइट का यूज करना है। हाइट को ruler scale exactly parallel set करना है और ये सभी से वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करना है। तो ये हम ड्रॉ करेंगे।
तो ये देखिए हमने इतना कंस्ट्रक्शन कर लिया है। यहाँ पे आपको बेस और हाइट जो है वो आपको सेमी डार्क ड्रॉ करना है। ये जो रेड कलर के पेन से हमने जो भी वर्क किए हैं वो आपको फेंट पेंसिल का यूज करके ड्रॉ करना है, ठीक है। और अब देखिए यहाँ पे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शंस मिल जाएंगे। तो ये देखिए ये 1 का वर्टिकल लाइन और ये C1 का लाइन यहाँ पे क्रॉस हो रहा है, यहाँ पे पॉइंट मार्क करो। Then ये 2 का वर्टिकल लाइन और ये C2 का लाइन यहाँ पे क्रॉस हो रहा है, सेकंड पॉइंट मार्क करो। ये 3 का वर्टिकल लाइन और ये C3 यहाँ पे क्रॉस हो रहा है। Then ये 4 का वर्टिकल लाइन और ये C4 यहाँ पे क्रॉस हो रहा है, ठीक है। तो ये हमें पॉइंट्स मिल गए। It means parabola आधा, that is half parabola, ये लेफ्ट साइड में मिल जाएगा, लेकिन हम इसको बाद में ज्वाइन करेंगे। अब हम राइट हैंड साइड में कंस्ट्रक्शन करेंगे। देखो आपने जो लेफ्ट हैंड साइड में ये कंस्ट्रक्शन किए हैं, सेम कंस्ट्रक्शन आप राइट हैंड साइड में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कुछ कॉलेजेस में दोनों साइड में कंस्ट्रक्शन करके पढ़ाया जाता है, तो कुछ कॉलेजेस में एक साइड में कंस्ट्रक्शन करके पढ़ाया जाता है, ठीक है। अब ये कौन से मेथड से आपको ड्रॉ करना है ये पूरा चॉइस आपका है। बुक्स में भी इसी तरह से दिया है, कुछ बुक्स में दोनों साइड में कंस्ट्रक्शन दिया है तो कुछ बुक्स में सिंगल साइड में कंस्ट्रक्शन दिया है। आपके कॉलेज में आपके लेक्चरर आपको जो मेथड फॉलो करने के लिए कह रहे हैं आपको वो मेथड फॉलो करना चाहिए। फिलहाल हमने एक साइड में कंस्ट्रक्शन किया है, दूसरे साइड में अब हम कंस्ट्रक्शन नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, अब यही पॉइंट्स को दूसरे साइड में शिफ्ट करेंगे। कैसे शिफ्ट करेंगे देखिए काफी आसान है। उसके लिए फिर से आपको रूलर स्केल या मिनी ड्राफ्टर का यूज करना है। आपको क्या करना है, ये जो क्रॉस सेक्शन पॉइंट्स मिले हैं ये सभी क्रॉस सेक्शन पॉइंट से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है, that is parallel to the base, ठीक है। ये देखो ये बेस को एग्जैक्टली पैरेलल लेके आप यहां से ऐसे ये जो क्रॉस सेक्शन पॉइंट मिले हैं यहां से आप बस ऐसे हॉरिजॉन्टल लाइंस ड्रॉ करेंगे। तो ये देखिए ये सभी क्रॉस सेक्शन पॉइंट से हमने हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लिए हैं। और अब कंपास लेंगे तो ये देखिए हमने कंपास ले लिया है। अब ये जो पॉइंट है, ये जो हाइट वाला ये जो लाइन है, यहां से ये जितने लेफ्ट साइड में है उतने ही अब आपको राइट साइड में मार्क करना है। तो ये देखिए ये हमने इतना डिस्टेंस, ये लेफ्ट साइड की पॉइंट का डिस्टेंस ये हमने कंपास में ले लिए, ठीक है। ये कंपास में इतना डिस्टेंस ले लेना है, ठीक है। और ये पॉइंट जितना लेफ्ट साइड में है उतना ही अब राइट साइड में मार्क करना है। तो ये जो हाइट वाली लाइन है वहां पे आपको कंपास का सेंटर रखना है और आपको राइट साइड में पॉइंट मार्क करना है। तो ये हमने मार्क किए पहला पॉइंट। और अब दूसरा पॉइंट, ये जितना लेफ्ट साइड में है वो डिस्टेंस हम कंपास में ले लेंगे। तो ये डिस्टेंस हमने कंपास में ले लिए। ये पॉइंट जितना लेफ्ट साइड में है उतना ही अब ये उसी लाइन पे राइट साइड में मार्क करेंगे। तो ये देखिए ये हमने मार्क किए, ठीक है। और अब ये तीसरा पॉइंट भी हम लेंगे और चौथा पॉइंट भी लेंगे, सभी पॉइंट को हम मार्क कर लेंगे। तो ये देखिए ये राइट साइड में हमें सभी पॉइंट्स मिल चुके हैं। और अब हमें क्या करना है, अब ये सभी पॉइंट्स को हमें ज्वाइन करना है तो हमें पैराबोला मिल जाएगा, ठीक है। पैराबोलिक कर्व जो है वो आपको ए से स्टार्ट करना है, ए से यहां से निकलेगा, सी से पास होते हुए फिर ये बी पे पहुंच जाएगा। और ये ज्वाइन करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप फ्रेंच कर्व का यूज करो या तो आप फ्री हैंड ज्वाइन करो। वैसे अगर आप फ्रेंच कर्व का यूज करके बनाएंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, काफी स्मूथ कर्व बनता है, उसकी आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, ठीक है। अभी इतना बड़ा फ्रेंच कर्व तो हमारे पास नहीं है तो हम इसको फिलहाल फ्री हैंड ज्वाइन कर लेते हैं।
तो ये देखिए, ये हमने parabola ड्रॉ कर लिया है। ये काफी अच्छा नहीं बना है, वो इसीलिए क्योंकि हमने जैसा कहा था ये हमने फ्री हैंड ज्वाइन किया है, तो फ्री हैंड ज्वाइन करने की वजह से थोड़ा सा कम ज्यादा हुआ है। लेकिन जब आप इसको ड्राइंग बुक में ड्रॉ करेंगे बाय यूजिंग फ्रेंच कर्व तो ये काफी स्मूथ और काफी अच्छा कर्व बनेगा, ठीक है। तो ये हमने parabola ड्रॉ किया है by rectangular method, it means by oblong method. और ये जो parabola जब आप ड्राइंग बुक में ड्रॉ करेंगे तो ये आपको डार्क पेंसिल से ड्रॉ करना है। डार्क के लिए H number का पेंसिल यूज करना है, ठीक है। parabola डार्क रहेगा, बेस और हाइट जो है वो सेमी डार्क रहेगा और रिमेनिंग कंस्ट्रक्शन पूरा फेंट रहेगा। ये जो डायमेंशन शो करना है ये भी आपको सेमी डार्क शो करना है। और डायमेंशन शो करते समय एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो ओरिजिनल डिस्टेंस है वो आपको शो करना है। ओरिजिनल डायमेंशन जो है वो मीटर में दिया था, तो बेस जो है ये देखो हमने लिखा है 20 मीटर और हाइट हमने लिखा है 10 मीटर। ये मीटर में शो करना जरूरी है, आपको यहां सेंटीमीटर नहीं लिखना है, ठीक है, ये ध्यान में रखो। और अब ये पूरा parabola होने के बाद अब हम इसके ऊपर टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ करेंगे। वैसे क्वेश्चन में कहीं पे भी टेंजेंट या नॉर्मल ड्रॉ करने के लिए कहा नहीं है, लेकिन फिर भी हम आपको यहाँ एक्स्ट्रा बता देते हैं ताकि आपको टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ करना आ जाए। तो वैसे हमने parabola का जो फर्स्ट प्रॉब्लम जो लिए थे उसमें भी हमने टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ किए थे, लेकिन वो हमने लेफ्ट साइड में पॉइंट लेके ड्रॉ किए थे। आज के ये प्रॉब्लम में हम राइट साइड में पॉइंट लेके टेंजेंट और नॉर्मल कैसे ड्रॉ करना वो बताते हैं। टेंजेंट और नॉर्मल कहां ड्रॉ करना, चलो हम एक काम करेंगे, यहां कहीं पे भी एक पॉइंट ले लेंगे। तो ये हमने एक पॉइंट ले लिया। देखो ये पॉइंट पे हमें टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ करना है, तो ये पॉइंट को हम कहेंगे पॉइंट एम, ठीक है। हमें यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ करना है, तो कैसे ड्रॉ करेंगे, प्रोसेस क्या है। देखो प्रोसेस काफी आसान है। जो पॉइंट पे आपको टेंजेंट ड्रॉ करना है वो पॉइंट से सबसे पहले एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करो parallel to the base. Base को पैरेलल होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो बेस है ये बेस को एग्जैक्टली पैरेलल हम यहां से एक हॉरिजॉन्टल लाइन पहले ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये हमने एक हॉरिजॉन्टल लाइन बना ली है ये एम पॉइंट से। अब ये जो लाइन है ये हाइट पे कहां पे कट गया वो चेक करो। तो ये हाइट पे देखो यहां पे कट गया, ठीक है। ये जो पॉइंट है ये पॉइंट को हम कहेंगे पॉइंट एन, ठीक है। देखो ये पॉइंट को हमने पॉइंट एन कहा और अब क्या करना है, ये हाइट को थोड़ा सा ऊपर एक्सटेंड करना है, ठीक है। तो ये सी को हम थोड़ी देर के लिए यहां से मिटा देते हैं। ये हाइट को हम थोड़ा सा एक्सटेंड कर लेंगे, ठीक है। ये आपको फेंट एक्सटेंड करना है, तो ये हमने एक्सटेंड कर लिए। और अब आपको कंपास लेना है, कंपास का यूज करके आगे आपको पॉइंट मार्क करना है, ठीक है। देखो क्या करना है बताते हैं आपको। तो कंपास लेना है, जस्ट अ मिनट। तो ये हमने कंपास ले लिए हैं और अब आपको क्या करना है, ये C से लेके N का डिस्टेंस कंपास में लेना है और ये N point जितना C से नीचे है उतना ही आपको ऊपर मार्क करना है, ठीक है। तो ये हमने कंपास ले लिए, कंपास में ये CN का डिस्टेंस ये हमने कंपास में ले लेंगे। देखो ये हमने CN का डिस्टेंस ले लिए और ये N point जितना नीचे है उतना ही C से ऊपर मार्क करो, ठीक है। कंपास का सेंटर C पे रख के ये हमने ऊपर मार्क किए, ठीक है। और ऊपर जो हमें नया पॉइंट मिला है वो पॉइंट को हम कहेंगे पॉइंट एन डैश, ठीक है। तो ये हम इसको कहेंगे एन डैश, ये एन और ये एन डैश, जितना एन नीचे है उतना ही एन डैश ऊपर है। और अब आपको क्या करना है, ये एन डैश और ये एन को ज्वाइन करना है। एन डैश और एम जो ज्वाइन करेंगे वही हो जाएगा टेंजेंट।
तो ये देखिए, ये हमने टेंजेंट बना लिए हैं, लेकिन ये टेंजेंट प्रॉपरली यहाँ आया नहीं है क्योंकि हमारे पैराबोला में थोड़ा सा फॉल्ट था। जैसा हमने कहा था पैराबोला हमने फ्री हैंड बनाए थे, तो जब आप इसको ड्राइंग बुक में ड्रॉ करोगे तो बिल्कुल करेक्टली ये आ जाएगा। और टेंजेंट को हमने यहाँ पे एरो भी दे दिया है, ठीक है। ये एरो देना कंपलसरी नहीं है, अगर आपके कॉलेज में आपके लेक्चरर अगर एरो देने के लिए कह रहे हैं तो आप एरो दो, नहीं तो आप सीधा एक प्लेन अगर आप लाइन बनाएंगे तो भी चलेगा। तो ये हमने टेंजेंट बना दिए, लेकिन अब हमें नॉर्मल भी ड्रॉ करना है। तो नॉर्मल ड्रॉ करना काफी आसान है। नॉर्मल ड्रॉ करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये पॉइंट एम पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा, परपेंडिकुलर टू टेंजेंट। उसके लिए आपको प्रोटेक्टर का यूज करना है, ठीक है। ये प्रोटेक्टर का 0 डिग्री आपको टेंजेंट पे सेट करना है, प्रोटेक्टर का सेंटर आपको एम पॉइंट पे रखना है और यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल लेना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, नॉर्मल मिल जाएगा, और नॉर्मल आपको डार्क ज्वाइन करना है। तो ये देखिए फाइनली हमने नॉर्मल बना दिए हैं एग्जैक्टली परपेंडिकुलर टू टेंजेंट। तो इस तरह से टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ करते हैं। तो फाइनली क्वेश्चन में जो कुछ भी दिया था उसके अकॉर्डिंग ये हमने पूरा सॉल्यूशन बना दिए। उम्मीद करते हैं कि ये पूरा सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा। ये आपको अपनी ड्राइंग बुक में जरूर ड्रॉ करके देख लेना चाहिए। ये था parabola by rectangular method का प्रॉब्लम नंबर 3। इसके पहले जो हमने इसके 2 प्रॉब्लम्स लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए, और इसके आने वाले वीडियोज में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.